नमस्कार दोस्तों आज इस वीडियो के अंदर हम सुपर ERP सौफट्वेर के अंदर जो जो भी नए अपडेट्स लेके आये हैं उसकी बात करने वाले हैं तो आप पूरा वीडियो ध्यान से देखेगा कि सौफट्वेर में क्या-क्या चीजे नहीं आई है सबसे पहले मैं सौ प्रंट वर्जन और रिलीज वर्जन आ रहा है तो यह अपने आप सौफट्वेर यह देखो डाउनलोडिंग अपडेट्स प्लीज वेट software download हो रहा है ATMB की file है अपने app software download हो जाएगा दोस्तों और ये देखो unzip करके software install भी हो जाएगा तो ये है हमारा सबसे बड़ा update जो भी हमारे GST के नए updates वगेर आएंगे ये message आ गया finish तो इस तरीके से software update हो जाता है नए नए features आपको इसी तरीके से मिलते जाएंगे regularly ये सबसे बड़ा feature है software का अब मैं software start कर देता हूँ देखो ये update वाला button चला गया मैंने continue का button दब तो software super speed से start हो जाता है ये एक feature हो गया इसके बाद मैं software के अंदल login करता हूँ user id password ये हो गया हमारा super ERP software दोस्तों super ERP software check out super features of super ERP super speedy billing system super stock management super accounting super simple to operate super secure software data backup straight GST tax data filing super scanning barcode super load now your computer with super ERP from billingsoftware.guru a super site for all types of POS software तो ये हमारे super ERP के हम features देख लेंगे सबसे पहले हमने dashboard के अंदर यहां पर color theme लगा दिया है तो ये colors आप change कर पाते हो ये menu के आगे चले जाते हैं WhatsApp for invoice ये WhatsApp वली बहुत ही बढ़िया feature हमने डाले हुई है आप कोई भी document को report हो गया invoice हो गया customer को सीधा WhatsApp कर सकते हो ये Windows 10 के अंदर ये feature काम करता है तो ये feature भी हमने हमारे software के अंदर डाल दिया है दोस्तों इसके बाद हम आगे चलते हैं support system ये देखो यहाँ पर left side में support का पैनल है live chat दबाने से आपका सीधा WhatsApp वेब के उपर हमसे chatting स्टार्ट हो जाता है और हम लोग immediately support कर देते हैं support system के अंदर हमने यहाँ पर any desk वगेरा भी लगाये हुए हैं जहाँ पर click करने से सीधा any desk यह team viewer start हो जाता है जो हम आपको डाल के देते हैं अब आगे चलते हैं master के अंदर accounts के अंदर accounts के अंदर हमने ledger view दे दिया है तो आपको ledger देखना है यहाँ पर ही आप F8 का button दबा कर ledger देख सकते हो आप यहाँ पर नीचे show ledger का button देख सकते हो दोस्तों तो यह show ledger दबाने से यहाँ पर ही आपको ledger दिख जाता है party का यहाँ पर show item details भी आ जाती है फिर आगे चलते हैं इसके अंदर master creation easy with GSTIN मुझे कोई भी नया master supplier का या customer का बनाना है मैं यहाँ पर GST number type करके ही सीधी उसकी सब detail address phone number वगेरा सब आ जाता है party का details तो हमारा typing का time बचता है उतना तो यह भी एक बहुत ही बढ़िया feature है हमारे super ERP software के अंदर city state area master हमने दिया हुआ है यहाँ पर यह देखो list of city उसको आप state के साथ connect कर सकते हो तो अपने आप वो सब data fill कर लेता है तो GST data filing के अंदर भी problem नहीं होता और data fast entry होती है prices to apply account के अंदर आप यदि wholesale का business करते हो तो वो customer को कौन सा price जाना चाहिए sales price, basic price वो सब options हमने दिये हुए है software के अंदर यह भी एक नया feature है अब हम items के अंदर चले जाते हैं item के अंदर hsn code का dynamic verification दिया हुआ है आप कोई भी product enter करोगे और उसका code डालोगे तो वो code के हिसाब से यहाँ पर आपको hsn code के अंदर वो product आती है कि नहीं उसकी detail आपको दिखाएगा software item का location यह एक नया feature हमने software के अंदर दिया हुआ है extra description डालने का feature दिया हुआ है उसके बाद हम बार कोड के अंदर चले जाते हैं बार कोड के अंदर print QR code का option है और searching के लिए हमने multiple product को select करने के लिए यहाँ पर options दिये हुए हैं जो आप direct select करके आप screen के अंदर load कर सकते हैं उसके direct बार कोड प्रिंट कर सकते हो दोस्तो इसके बाद हम चले जाते हैं यहाँ पर sales price यदि purchase price के margin से calculate करने हैं तो उसके setting भी हमने software के अंदर दिये हुए है margin calculation तो यह भी एक बहुत ही बढ़िया features है फिर auto GST tax for garments यह भी एक बहुत ही बढ़िया feature है जो software के अंदर आया हुआ है apply GST as per price range price range से ऐसा होता है कि garments के अंदर दोस्तो यदि आप जाओगे तो tax slab यदि thousand rupees के उपर है तो 12% लगता है और उसके नीचे 5% हो जाता है तो price range के ही हिसाब से GST लगता है वो भी एक नया feature है ये software के अंदर दोस्तो अब मैं entries में ले चलता हूँ sales के अंदर sales के अंदर सबसे बड़ा feature तो यही हो जाएगा दोस्तो कि आप कोई भी invoice बनाओगे तो उसका WhatsApp आप सीधा customers को कर पाओगे यहाँ पर यह LOE के अंदर हमने company, tag, short name और stocks के data भी आपको दे दिये हैं तो यह भी एक additional features है sales की screen के अंदर tender के options हमने दे दिये हैं और other charges वगेरा के लिए आपको second page में नहीं जाना पड़ता यह देखे यहाँ print के अंदर सीधा WhatsApp आ जाता है e-bill आता है और e-invoice आता है जो QR code generate होता है invoice का जो 2 करोड के उपर के turnover के business को काम लगता है और यह e-invoice सीधा government के portal के अंदर चला जाता है इसका additional charge रहता है इसका API purchase करना पड़ता है तो यह feature भी हमने इसी software के अंदर यह sales bill के features के अंदर दे दिया है दोस्तों अब हम चले जाते हैं आगे outstanding tracker यहाँ पर आप outstanding customer का है उसका tracker scroll bar activate कर सकते हो दोस्तों अलग-अलग form यदि बनाई हुई है तो उसके हिसाब से अलग-अलग invoice profile print profile आप बना सकते हो point of sale के अंदर चले जाते है point of sale के अंदर हमने hold invoice का एक नया feature डाला हुआ है whatsapp तो है ही और tender के लिए cash card को select करने के लिए radio button दे दिया है जो amount सीधा पकड़ लेता है दोस्तों इसके बाद multiple bill number search POS bill book के अंदर आ जाता है तो यह भी आपको यहाँ पर बहुत ही बढ़िया है आप invoice bill amount की range के हिसाब से search कर सकते हो multi tender easy हो गया touch POS for fast billing आप यहाँ पर point of sale की जगे पर point of sale touch को भी use कर सकते हैं दोस्तों तो यह भी एक screen है जो यह software की खासियत है दोस्तों तो touch POS हो गया आपको point of sale के अंदर फिर quotation making with images हमारे पास quotation के लिए आपको जब print में जाओगे दोस्तों तो आपको software ले जाएगा कि आप images के साथ quotation को print कर सकते हो और simple quotation भी बना सकते हैं उसके लिए भी अलग से item वगेरा store नहीं करोगे तो भी एक अलग से अमने screen बनाई होई है उसके बाद आजाएंगे show groups in quick receipt and quick payment यहाँ पर payment mode के बाद आपको sundry dators sundry creditors कौन से group के पास से आपको payment receipt लेना है उसकी detail आ जाती है और accounts के अंदर आपको city area भी दिखाते हैं तो यह features भी यह software के अंदर नया है दोस्तो separate entry for cash entry cash entry के लिए payment या receipt के लिए separate entry screen हमने बनाई हुई है production के लिए यहाँ पर manual production भी बनाया हुआ है जिसके अंदर आपके units वगेरा भी measure होते हैं और amounts भी आता है renumbering करके आप invoices को delete करके आप renumbering भी कर सकते हो यह भी एक बड़ा feature है software के अंदर reports के अंदर देख लेते हैं दोस्तो कि GST के perfect latest updated reports आपको मिलने वाले हैं दोस्तो यहाँ पर monthly select करने के बाद और उसके अलग अलग जो भी format है वो हम latest to latest आपको खुद आपको किसी को बोलने की जरूदने आप खुद ही हमने शुरुआत में बताया update कर लिया यहाँ पर से आपको वो reports आ जाते हैं यह भी बहुत ही बढ़िया feature है दोस्तो separate tab for stock report हमने पूरा बना दिया हुआ है यहाँ पर stock के अलग से report दिखेंगे top customers हमारे sales के अंदर कौन है तो वो भी एक report हमने software के अंदर develop किया हुआ है दोस्तों जो ज्यादा purchase करते हैं उसके लिए specific report है log report के अंदर हमने आपको printing के लिए अलग-अलग option दे दियें जो आप whatsapp, pdf वगेरा कर सकते हो दोस्तों इसी software के अंदर और stock report के अंदर आप देखोगे तो हमने आपको 100 stock item sold in specific date range भई मैंने यह हफते में कितनी item sell की उसी का मुझे stock report देखना है तो वो भी software दिखाता है तो इस हिसाब से नए काफी सारे reports भी हम हमने बनाए हुए हैं दोस्तों जब हम software बंद करते हैं तो उसका data backup direct email करने की भी facility बनाई हुई है हाला कि इसके लिए email API आपका SMTP pop3 open होना चाहिए तो ये चीज भी हम software के अंदर देते हैं दोस्तों तो कुल मिला करके काफी सारे features हो गए इसको छोड़के भी काफी सारे features software क अंदर बनाए हुए हैं जो शायद रहे जायते होंगे तो हम आपको दूसरे वीडियो के अंदर आपने चैनल को subscribe किया हुआ है तो आपको पता चलता रहेगा तो आशा करता हूँ ये software आपको अच्छा लगा होगा ये daily, monthly, weekly updates के लिए ये software हमारा renewable mode के उपर चलता है हर साल इसका renewal आता है और renewal charges पे करने से ही software ये चलता है दोस्तो इसके साथ support भी आपको मिलेगा तो ये है हमारा नया super ERP software दोस्तो के इस तरीके के बहुत सारे हमारे retail के product के detail दिए गए है वो product के आप information लो और सभी product के नीचे description के अंदर link भी दी गई है वहां से आप वही product को download कर सकते हो हमारी website पर से उसका demo देख सकते हो उसका कोई charge नहीं लेते हैं आप check करो evaluate करो और यदि अच्छी product लगे तो आप उसक करो उसका license version हमसे purchase करो थैंक यू